हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो CITS final exam की जो फीस जमा होने वाली है उसका Link Update हो चुका है निमी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो एग्जाम फीस की जो Last Date है वो बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, पेमेंट आपको कैसे करना है, Step by Step सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएगी, ठीक है, कि पेमेंट आपको कैसे करनी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। ज्वाइन करने का बेनिफिट आपको ये होता है, निमी या डीजीटी की तरफ से अगर कोई नोटिस आता है या फिर कोई पीडीएफ है वो सभी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलती है। तो सिंपली आपको टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च करना है at the rate way to right. जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। जो student CITS final exam की तैयारी अपने अच्छे से करना चाहता है वो Test series और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के माध्यम से कर सकता है। तो अगर किसी स्टूडेंट को Test series या प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए तो वो इस WhatsApp no पर कॉन्टैक्ट कर सकता है, ठीक है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको CITS के रिगार्डिंग सारी जानकारी टाइम टू टाइम मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डीजीटी की तरफ से जो नोटिस आया था जी, इन्होंने मतलब अपना सारा शेड्यूल जारी किया था कि जो एग्जामिनेशन फ़ीस है वो कब से जमा होनी स्टार्ट होगी और दूसरा आपके एग्जाम कब से है, वो इन्होंने पूरा शेड्यूल यहाँ पर आप देख सकते हो ये दिया था इन्होंने बारह जून को, ठीक है। जैसे आप नीचे आओगे इन्होंने बताया था यहाँ पर जो एग्जामिनेशन फ़ी लिंक है वो वेबसाइट पर कब से कब तक अवेलेबल रहेगा। नंबर एक पॉइंट पर आप देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया था कि छः जुलाई से लेकर सोलह जुलाई तक ये वेबसाइट पर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इन्होंने जो ये अपडेट दिया है निमी की वेबसाइट पर, ये इन्होंने आज के दिन यानी तेरह जुलाई को इन्होंने ये अपडेट दिया है, ठीक है। एग्जामिनेशन जो फी लिंक है इन्होंने तेरह तारीख को दिया है, लेकिन उन्होंने छः तारीख को बोला था, छः तारीख से स्टार्ट नहीं हुआ तो तेरह तारीख से स्टार्ट हुआ है। अब जो आपकी Last Date है वो डेफिनेटली बढ़ेगी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि आपको फीस कैसे जमा करनी है। तो देखिए दोस्तों, हम निमी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और यहाँ पर Link Update हो चुका है फीस पेमेंट के लिए, ठीक है। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो, link for fees payment CITS regular दो हज़ार बाईस तेईस। और जो सप्लीमेंट्री जिन स्टूडेंट की है वो बीस इक्कीस के स्टूडेंट और इक्कीस बाईस के, यही जो सप्लीमेंट्री के लिए यही अप्लाई कर पाएंगे, यानी यही फीस जमा कर पाएंगे। तो सिंपली आपको इस लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है, जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको लिख देना है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर कौन सा, जो C A C F I number है, यानी जो सी आई से स्टार्ट होता है वो यहाँ पर आपको लिखना है। और फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, चेक एंड पे पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये ऑप्शन देख रहे हो, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये मैं आपको करके दिखाता हूँ। उसके बाद आपके सामने दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको जो पेमेंट है, जो अमाउंट है वो भी शो करेगा, ठीक है। और आपका नाम भी नीचे दिखाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पर आप देख सकते हो जो बिलिंग नेम है इसमें आपका नाम शो करेगा और ये बिलिंग जो टेल है यहाँ पर एक नंबर लिखा होगा। ठीक है दोस्तों, ये आप देख सकते हो। और आपको करना क्या है, जो पे नाउ है इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको पेमेंट के मेथड ऑप्शन शो करेगा, वहाँ से आपको पेमेंट करना है। चलिए वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो पेमेंट है आप कार्ड से करना चाहते हो, नेट बैंकिंग से, कैश कार्ड, वॉलेट, यूपीआई, जिस तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हो यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, पेमेंट करने के बाद आपको क्या करना होगा, जब आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी उसके बाद मैं बताता हूँ आपको करना क्या है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा, यहाँ से तो आपने पेमेंट कर दी चेक एंड पे पे, जो मैंने अभी तरीका बताया वो कर दिया। उसके बाद जब आप पेमेंट कर दोगे, पेड फीस, डाउनलोड रिसिप्ट, आपको जो रिसिप्ट डाउनलोड करनी है वो कैसे करनी है, यहाँ पर अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो जो सी एफ आई नंबर है, सी आई से स्टार्ट होता है, वो डालना है। और जो चेक एंड पे है इस पर यहाँ पर क्लिक कर देना है, आपकी जो रिसिप्ट है वो डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये कंप्लीट प्रोसेस था। फिर भी किसी स्टूडेंट का कोई डाउट है या कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट करके बता सकता है।